Good morning students, welcome to this video from HB Kapadia group of schools. आज हिंदी में हम पाठ चार कथनी और करनी समझेंगे। यह निबंध है। कथनी अर्थात कहना और करनी अर्थात हम जो कहते हैं उसके अनुसार कार्य करना। कथनी और करनी में अंतर के कई उदाहरण हम अपने आसपास के समाज में भी देखते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी कथनी और करनी में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। वे कहते हैं कुछ और करते हैं कुछ। कुछ भी कहना बहुत आसान होता है, परंतु उसे अपने व्यवहार में लाना बहुत मुश्किल काम है। कथनी और करनी में एकता उसी व्यक्ति की हो सकती है जो सत्यवादी हो, साहसी हो। डरपोक या झूठे लोग अपनी कथनी करनी में एकता कभी नहीं रख सकते। दूसरों को अच्छी बातें सिखाना बहुत आसान होता है, हम दूसरों को उपदेश दे सकते हैं, परंतु खुद उन्हें अपनाना बहुत मुश्किल है। किंतु करनी के बिना कथनी थोथी है, निरर्थक है। हम जो बोलते हैं उसके अनुसार हमें कार्य तो करना ही पड़ता है, तभी जीवन में सफलता मिलती है, जग में सम्मान मिलता है। तो कथनी और करनी में समानता तभी होगी जब हमारे कार्य उनके अनुरूप होंगे। इसके संदर्भ में मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ कि कथनी करनी में समानता होने से ही जग में सफलता मिलती है, सम्मान मिलता है। तो हम कहानी सुनेंगे। कथनी और करनी जो समान हो तभी एक संत महात्मा की मैं कहानी सुनाती हूँ। एक गांव था। गांव के बाहर कुटीर में एक संत रहते थे। संत का उपदेश सुनने के लिए गांव के लोग हर रोज शाम को वहाँ पर जाते। साधु महाराज गांव वालों को अच्छी सीख देते, अच्छी अच्छी बातें समझाते। साधु महात्मा की बातों का गांव वालों पर बड़ा प्रभाव पड़ता था। लोग उनका सम्मान भी करते थे। एक दिन एक स्त्री अपने बेटे को लेकर संत के पास आती है और संत से कहती है कि मेरा बेटा बहुत मीठा खाता है, जो उसके स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है, आप इसे समझाइए। तब संत ने कहा कि आप अपने बेटे को लेकर एक सप्ताह के बाद आना, फिर मैं उसे समझा दूंगा। स्त्री अपने बेटे को लेकर चली जाती है। एक सप्ताह के बाद वापस अपने बेटे को साधु के पास लेकर आती है।
संत बालक को बड़े प्रेम से समझाते हैं कि ज़्यादा मीठा खाना हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। उनकी मीठी मधुर बातें सुनकर बच्चा भी समझ जाता है, निश्चय करता है कि अब ज़्यादा मीठा नहीं खाऊंगा। स्त्री को आश्चर्य होता है, पूछती है कि यह बात तो आप पहले भी बता सकते थे, उस दिन बता दी होती तो। तब संत ने उत्तर दिया कि तब मैं भी मीठा खाता था, मैंने मीठा खाना छोड़ दिया, तब जाकर मैंने इस बच्चे को मीठा न खाने के लिए समझाया। मतलब कि जब मैं मीठा खाता हूँ तो मैं दूसरे को न खाने के लिए उपदेश नहीं दे सकता था। तो कहने का तात्पर्य यह है कि यदि हम दूसरों को उपदेश देते हैं तो उससे पहले हमें उसे अपने व्यवहार में उतारना चाहिए, तभी जाकर हमें जग में सफलता मिलती है, सम्मान प्राप्त होता है। अब हम यह कथनी करनी निबंध समझेंगे। मानव जीवन प्रभु की अनमोल देन है। सभी प्राणियों में ईश्वर ने मनुष्य को विशिष्ट शक्तियाँ प्रदान की हैं, परंतु हर समय सभी लोग सही काम नहीं करते। मनुष्य कई बार कहता कुछ है, करता कुछ है। इस बात को स्पष्ट करने के लिए कई उदाहरण प्रस्तुत निबंध कथनी और करनी में दिए गए हैं। ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ बनाया है। अन्य प्राणी यानी पशु, पक्षी, पालतू प्राणी, जंगली प्राणी, सभी प्राणियों से मनुष्य श्रेष्ठ है। कई गुणों से उसे संवारा है, इसका उसे भी अभिमान हो गया है। परंतु स्वयं को गुणों की खान समझने वाला, गुणों की खान यानी बहुत गुणी मनुष्य क्या समझता है, अपने आप को बहुत गुणी समझता है, क्योंकि ईश्वर ने मनुष्य को सोचने समझने के, कल्पना करने के लिए मस्तिष्क दिया है, अच्छे बुरे निर्णय करने के लिए उन्हें विवेक बुद्धि दी है, वाणी मिली है उसे वरदान में। तो इन सभी गुणों से जो ईश्वर ने मनुष्य को संवारा है तो इसका उसे अभिमान हो गया है। अपने आप को वह गुणों की खान समझता है, बहुत गुणवान समझता है। ऐसा ही व्यक्ति कई बार ऐसे कार्य करता है जिन्हें वह गलत बताता है। कथनी और करनी में अंतर के ऐसे कई उदाहरण हमें रोज देखने को मिलते हैं। पहला उदाहरण है इसका, बस्ती के बीच सरकार ने पार्क बनाने की जगह छोड़ रखी थी। बस्ती यानी नगर, आसपास लोग रहते थे, उसके बीच में सरकार ने पार्क यानी बगीचा बनाने के लिए थोड़ी जगह छोड़ रखी थी। बरसात के मौसम में मोहल्ले के एक सज्जन को उसमें फूलों के पौधे लगाने की सूझी। एक सज्जन मनुष्य था, उसे लगा कि बरसात का मौसम है तो उसमें कुछ पौधे लगा दिए जाए जिससे बगीचा सुंदर लगे। बात अच्छी थी। वे कहीं से पौधे लाए, कतार में उन्हें रोपा, रोपा यानी लगा दिया, कतार यानी पंक्ति।
देखभाल की, पौधे बड़े हो गए। कुछ दिनों बाद फूल खिलने लगे पौधे पर। पार्क अच्छा लगने लगा, पार्क यानी बगीचा रंग बिरंगे फूलों से अच्छा लगने लगा। मोहल्ले के लोग सुबह शाम पार्क में टहलने के लिए आते थे। जो आसपास के लोग रहते थे, वह इस बगीचे में सुबह शाम टहलने के लिए यानी भ्रमण करने के लिए, घूमने के लिए, बाग में बैठने के लिए, कुछ बच्चे खेलने के लिए वहाँ पर हर रोज़ आते थे। फूल सबको अच्छे लगते हैं। पार्क में लोगों के आने जाने से उन्हें यह लगा कि लोग इन फूलों को तोड़कर न ले जाएँ। किसे लगा? जिस सज्जन ने पौधे लगाए थे। उन्हें लगा कि अब यहाँ पर इतने सारे लोग आते हैं तो इतने जो सुंदर फूल खिले उसे तोड़ कर न ले जाए, जिससे बगीचे की सुंदरता कम न हो जाए। उन्होंने एक उपाय सोचा, क्या किया? उन्होंने एक तख्ती के ऊपर यह लिखकर टांग दिया, वहाँ पर लगा दिया, फूल तोड़ना मना है। आते जाते सब लोग उसे पढ़ते, कोई भी फूलों को नहीं तोड़ता था, क्योंकि वहाँ लिखा हुआ था कि फूल तोड़ना मना है, हमें चित्र में भी दिखाई देता है। पर मज़े की बात तो तब सामने आई कि जब लोगों ने तख्ती लगाने वाले सज्जन को बड़े सवेरे जल्दी जल्दी फूल तोड़ते हुए देखा, जिन्होंने यहाँ पर लगाया था, तख्ती लगाई थी कि फूल तोड़ना मना है, वही सज्जन सुबह में बड़े सवेरे फूल तोड़ रहे थे और लोगों ने उन्हें देख लिया। जब पूछा तब अपनी शर्म मिटाने के लिए वे बोलते हैं कि पूजा के लिए तोड़ रहा हूँ। यहाँ पर क्या समझ में आया कि उनकी कथनी और करनी में अंतर था। उनका कहना यह था कि बाग में फूल तोड़ना मना है और उसी नियम को वे अपने व्यवहार में नहीं ला सके। उन्होंने ही फूल तोड़े। जब लोगों ने देख लिया तो बहाना बना दिया कि यह फूल तो मैं पूजा के लिए तोड़ रहा हूँ। अब दूसरा उदाहरण है। हम देखते हैं कि कई जगह जैसे कि सार्वजनिक वाहनों पर, सिनेमा गृहों में, अस्पतालों में, बस में, रेलवे में हमेशा लिखा होता है, धूम्रपान करना निषेध है, निषेध यानी मना है। तो यहाँ पर भी इसका एक उदाहरण दिया गया है। बसों में लिखा होता है धूम्रपान करना निषेध है, निषेध यानी मना ही। एक बार यात्रा करते हुए देखा कि एक यात्री ने बीड़ी जलाई और वह पीने लगा। उसे देखकर कंडक्टर ने उस यात्री से कहा, भाई साहब, बस में बीड़ी सिगरेट पीना मना है। फिर क्या किया कंडक्टर ने, उस यात्री की जो जलती हुई बीड़ी थी उसे खिड़की के बाहर फेंकवा दी।
यात्री ने जलती हुई जो सिगरेट थी वह फेंक देता है। थोड़ी देर बाद कंडक्टर ड्राइवर के कैबिन में जाकर बैठता है। सिगरेट जलाई, दोनों पीने लगे, ड्राइवर और कंडक्टर। एक दूसरे यात्री ने यह देखा तो लिखे हुए वाक्य की तरफ इशारा करते हुए कंडक्टर से कहने लगे, मतलब कि क्या लिखा था, धूम्रपान वर्जित है। भाई साहब, बस में सिगरेट पीना मना है। इस पर कंडक्टर ने क्या जवाब दिया? इस पर कंडक्टर शीघ्र बोल उठा, तुरंत जवाब दिया, यह वाक्य आपके लिए है न कि हमारे लिए। मतलब कि धूम्रपान वर्जित यह लिखा है बस में, वह यात्रियों के लिए, हम ड्राइवर कंडक्टर के लिए नहीं। तो यहाँ पर भी हमें दिखाई देता है कि कथनी और करनी में अंतर है। कंडक्टर ने यात्री को धूम्रपान करने से मना किया और वही कंडक्टर और ड्राइवर बस में बैठकर सिगरेट पी रहे थे, तो वही धूम्रपान कर रहे थे, तो उनकी कथनी करनी में यहाँ पर अंतर दिखाई देता है। तीसरा उदाहरण है, एक व्यक्ति दुकान पर गया, स्कूटर दुकान के सामने खड़ा ही कर रहा था कि दुकानदार बोला, आप अपना स्कूटर वहाँ सामने वाहन रखने के स्थान पर खड़ा करके आइए। सज्जन ने कहा, मुझे ज़्यादा समय तक थोड़े ही रुकना है, मैं तो सामान लेकर अभी चला जाऊँगा। दुकानदार कहता है, पर दुकान के सामने बीच सड़क पर स्कूटर खड़ा रखना कोई ठीक बात नहीं है। ऐसा जब दुकानदार कहता है तो सज्जन अपना स्कूटर लेकर चला जाता है। सज्जन ने स्कूटर वाहन खड़ा करने के स्थान पर ले जाकर खड़ा किया और वापस आकर सामान खरीदने लगे। इतने में स्कूटर लेकर दुकान पर एक लड़का आया। स्कूटर दुकान के सामने खड़ा करके वह दुकान के अंदर चला गया। यह देखकर सज्जन ने दुकानदार से कहा, आपने इसे तो मना नहीं किया। तब दुकानदार क्या कहता है, यह तो मेरा बेटा है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि नियम सबके लिए समान होने चाहिए। कुछ लोग नियम बनाते हैं, वह नियम दूसरों के लिए होते हैं, लेकिन उसका पालन वे खुद नहीं करते। तो यहाँ पर भी हम कथनी करनी में अंतर देख सकते हैं। अब है चौथा उदाहरण, बड़ा रोचक और मज़ेदार है, जिसे सुनकर आपको भी हंसी आएगी। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आदर्श की बातें करते हैं, मतलब कि बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन जब उन्हें अपनाना पड़े तो वे आदर्श भूल जाते हैं।
एक दिन एक सज्जन के घर उनके मित्र उन्हें मिलने आए थे। दोनों मित्र बातचीत करने में मग्न थे कि किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। उन्होंने खिड़की से झाँक कर देखा, बाहर मकान मालिक खड़ा था, जो पिछले चार माह का किराया मांगने बार बार आ रहा था। माह यानी महीने का, चार महीने का किराया बाकी था, वह लेने के लिए मकान मालिक आया था, जो दरवाजे के बाहर खड़ा था। किराएदार ने अंदर से खिड़की से देखा। उन्होंने अपने बच्चे को समझाकर बाहर भेजा। किसने? किराएदार ने अपने बच्चे को समझाकर बाहर भेजता है कि जो मकान मालिक आया है उसे क्या कहना है, यह समझा बुझा कर उसे बाहर भेजा। जब बच्चा बाहर गया तो मकान मालिक ने उससे कहा, तुम्हारे पिताजी से कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूँ। बच्चे ने तपाक से जवाब दिया। मकान मालिक को वह जवाब देता है क्योंकि उसके पिताजी ने उसे समझा कर भेजा था कि क्या कहना है। क्या जवाब दिया? पिताजी ने कहा है कि वे घर पर नहीं हैं। बच्चे की बात सुनकर मकान मालिक भी हंसने लगा। घर में जो बैठे मित्र थे उनके चेहरे पर भी मुस्कान आ गई, जिसे देखकर वे सज्जन पानी पानी हो गए। सज्जन यानी जो किराएदार था उसकी चोरी पकड़ी गई, वे घर में ही बैठा था, यह पकड़ा गया। तो यह सुनकर देखकर वे पानी पानी हो जाते हैं, मतलब कि शर्मिंदा हो जाते हैं। इस उदाहरण में हम देख सकते हैं कि जो किराएदार है उसकी कथनी और करनी में अंतर है। अब पांचवा उदाहरण है। एक सज्जन ने अपने पोते को यह सिखाया था। पोता यानी पुत्र का पुत्र, सज्जन है वह दादा है। दादाजी ने अपने पोते को सिखाया था कि हमें कभी किसी काम को गलत ढंग से नहीं करना चाहिए, सदा अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी चाहिए। मतलब कि कहीं पर हम जाए कोई भी काम करने के लिए तो गलत ढंग से नहीं करना चाहिए। हमारे जब हमारी बारी आती है उसकी हमें राह देखना चाहिए, प्रतीक्षा करनी चाहिए, गलत ढंग से उसे पूर्ण करने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। एक दिन की बात है, वे जल बिजली के बिल जमा कराने गए। कौन? दादाजी। साथ में उनका आठ वर्षीय पोता भी था। उनका जो पोता था वह कितने साल का था? आठ साल का। उसे साथ ले जाते हैं। बिल जमा कराने वालों की लंबी कतार देखी। कतार यानी पंक्ति, लंबी कतार देखकर वे कोई उपाय सोचने लगे कि किस तरह से जल्दी से हमारी बारी आ जाए, ऐसा उपाय सोचने लगे। उन्होंने खड़े हुए लोगों को ध्यान से देखा। आगे ही एक परिचित व्यक्ति खड़ा दिखाई दिया।
वे तुरंत उसके पास गए दादाजी और बोले, बेटा ये बिल तुम घर पर ही भूल आए, लो इसे भी जमा करा दो। वह सामने वाला व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले तो दादाजी ने बिल और राशि राशि यानी बिल की रकम उस व्यक्ति के हाथ में थमा दी थमा दी यानी रख दी, पकड़ा दी और एक तरफ जाकर खड़े हो गए। पोता बार बार कहने लगा, पोता उनके साथ था, वह बार बार कहने लगा, क्या दादाजी लाइन में लगिए ना, मतलब कि चलो हम भी लाइन में खड़े रह जाए। उसकी बात सुनकर अन्य लोग हंसने लगे। क्यों हंसने लगे? कि दादाजी ने जो गलत ढंग से कार्य किया उसकी बात पकड़ी गई। यह सुनकर लोगों को भी हंसी आई। यहाँ पर भी हमें देखने को मिलता है कि यदि कथनी करनी में समानता न हो तो हम मजाक यानी कि हंसी के पात्र बनते हैं, लोग हमारी मजाक उड़ाते हैं। तो हमेशा हमारी कथनी और करनी में समानता रखनी चाहिए। कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्श की बातें करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं। इस प्रकार का आचरण अच्छा नहीं होता। ऐसा आचरण करने वालों को कभी सम्मान नहीं मिलता, वे हंसी के पात्र बनते हैं। इसलिए हमें कथनी और करनी में सदैव यानी हमेशा समानता रखनी चाहिए। यहाँ पर कहा गया है, हो कथनी करनी एक समान, जग में मिलता तब सम्मान। मतलब कि जब कथनी और करनी एक समान हो तभी हमें जग में सम्मान मिलता है। तो यह सभी उदाहरणों द्वारा आपको समझ में आ गया होगा कि कथनी और करनी में अंतर रखने से क्या होता है। तो हमें भी सीखना चाहिए कि हम जो भी बोलते हैं उसके अनुसार हमें भी कार्य करना चाहिए। अब हम प्रश्न के उत्तर समझेंगे। पहला प्रश्न है, ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से किस प्रकार श्रेष्ठ बनाया है? तो पहले परिच्छेद में ही हमने समझा कि ईश्वर ने मनुष्य को सोचने, समझने, कल्पना करने के लिए मस्तिष्क दिया है। मस्तिष्क यानी मगज। भगवान ने मनुष्य को अच्छे बुरे का निर्णय करने के लिए विवेक बुद्धि दी। हमें पता चलता कि यह अच्छा है, यह बुरा है। मनुष्य को बोली वरदान में मिली है, उसके मन में जो भी विचार है वह अपनी वाणी से सामने वाले व्यक्ति के सामने रख सकता है। अन्य प्राणियों में से अलग मनुष्य को सुंदर शरीर दिया है। इन सभी विशेषताओं के कारण मनुष्य अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ है। दूसरा प्रश्न है, धूम्रपान वर्जित है, कहाँ कहाँ और क्यों लिखा होता है? वर्जित यानी निषेध। तो धूम्रपान वर्जित है ऐसा बस में लिखा होता है, रेलवे में, अस्पतालों में, सिनेमा गृहों में और सार्वजनिक वाहनों में भी धूम्रपान न करने की चेतावनी दी जाती है। बाग बगीचों में, पुस्तकालय में, धर्मशालाओं में भी धूम्रपान वर्जित है ऐसी तख्तियाँ लगाई जाती है।
क्यों ऐसी तख्तियाँ लगाई जाती है? धूम्रपान करना वर्जित क्यों है? क्योंकि धूम्रपान करने से हवा प्रदूषित होती है और प्रदूषित हवा सांस में लेने से हमारे हृदय और फेफड़े को नुकसान पहुंचता है, हमें हृदय और फेफड़े की बीमारी होती है। तीसरा प्रश्न है, फूल सबको अच्छे क्यों लगते हैं? फूल तो सबको अच्छे लगते हैं क्योंकि फूल रंग बिरंगी होते हैं। फूलों की खुशबू हमारे मन को मोह लेती है। फूलों से तोरण बनाए जाते हैं जिससे घर की शोभा बढ़ती है। फूलों की माला भगवान को चढ़ाई जाती है। फूलों का उपयोग किसी विशेष व्यक्ति के सम्मान के लिए भी किया जाता है। फूलों का गुच्छा शुभ अवसर पर दिया जाता है, किसी का जन्मदिन हो तो भी हम फूलों का गुच्छा देते हैं। फूलों में से कई तरह की चीज़ें बनती है, जैसे गुलकंद, इत्र, धूपसली आदि कई चीज़ें बनती हैं। इन सभी गुणों के कारण फूल सबको अच्छे लगते हैं। चौथा प्रश्न है, लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े रहते हैं? तो लोग रेल, सर्कस, सिनेमा और प्रदर्शन के टिकट लेने के लिए कतार में खड़े रहते हैं। बिजली या टेलीफोन का बिल भरने के लिए भी, राशन की दुकान पर राशन के लेने के लिए भी लोग कतार में खड़े रहते हैं। बड़े बड़े शहरों में मॉल में से चीज़ें लेने के लिए, उसका बिल चुकाने के लिए वे कतार में खड़े रहते हैं। बस में चढ़ते समय भी कतार में खड़ा रहना पड़ता है। कई बड़े बड़े मंदिरों में दर्शन के लिए भी लोग कतार में खड़े रहते हैं। इस तरह हर एक जगह पर हम कतार देखते हैं। ये सारे प्रश्न के उत्तर आप समझ गए होंगे। इसकी पीडीएफ भी आपको भेजी जाएगी, जिसे आपको सुंदर अक्षर में अपने सी डब्ल्यू में लिखना है। Thank you.